देश के 90 फीसदी दोपहिया वाहनों की पिछली सीट खाली रहती है। इस बात से दुखी Guntupalli का कहना है कि केंद्र व राज्य सरकारें साथ दें तो यह खाली सीट नौजवानों को रोजगार देने और शहरों का प्रदूषण घटाने में क्रांतिकारी भूमिका निभा सकती हैं। सौ शहरों में दोपहिया और ऑटो के 35 लाख ड्राइवरों को पार्ट टाइम या फुल टाइम रोजगार देने वाली सिर्फ सात साल पुरानी कंपनी आज अपने सेगमेंट में ओला उबर से आगे निकल चुकी है। Rapido देश का तीसरा सबसे बड़ा राइड शेयरिंग प्लेटफॉर्म भी है। उसका दावा है कि वह हर महीने एक करोड़ राइड ट्रांजैक्शन को अंजाम देती है। बंगलुरु स्थित मुख्यालय वाली कंपनी का कहना है कि इसमें से पैंतीस फीसदी ऑटो से और बाकी दो पहिया से आती है। Rapido के सह संस्थापक pawanGuntupalli का कहना है कि दक्षिण कोरिया में मिले एक सबक से हमारी कहानी शुरू होती है। आईआईटी खड़गपुर में पढ़ाई पूरी करने के बाद मैंने सैमसंग के रिसर्च सेक्शन में नौकरी की और वहां मुझे दक्षिण कोरिया की सैर का मौका मिला। वहां मैं देखता था कि 16-17 साल की उम्र के बाद लड़के और लड़कियां रेस्तरां, होटल जैसी जगहों पर पार्ट टाइम करने लगते हैं, माँ बाप से पैसा लेना बंद कर देते हैं। सोचता था हमारे मुल्क में ऐसा क्यों नहीं हो सकता। आईआईटी भुवनेश्वर से पढ़े मेरे दोस्त अरविंद सांका भी ऐसे सवालों से जूझते रहते थे, वह भी तब जब फ्लिपकार्ट में नौकरी कर रहे थे। अक्टूबर 2015 में वक्त आया जब अपनी अपनी नौकरी छोड़कर ऐसे स्टार्टअप का सपना देखा जो वाकई देश के लाखों नौजवानों को पार्ट टाइम रोजगार दे सकता था, वह भी अपना घर बार या शहर छोड़े बगैर। बस वहीं से Rapido का स्टार्टिंग पॉइंट था। शुरू में थोड़ी हिचक थी, लेकिन बाद में खुलकर गले लगाया, इसलिए कि यह बहुत आसान था और अब इस आइडिया का वक्त आ गया था। देखिए, देश में तब नए पुराने कोई 20 करोड़ दोपहिया वाहन मौजूद रहे होंगे। लगभग हर दूसरे घर में दो पहिया वाहन होते ही थे। यह भी सच था कि 90 फीसदी से ज़्यादा दो पहिया वाहनों की पिछली सीट खाली रहती थी। बस ऐसी तकनीक का इंतजार था जो स्कूटर की खाली सीट को एक्स्ट्रा इनकम का जरिया बना सके। हमने उसी वैक्यूम को पूरा किया। Rapido ने लाखों ऐसे दो पहिया चालकों को उन लाखों लोगों से जोड़ दिया जो सस्ती सवारी की तलाश में थे।